हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक ऐसा छाछ मसाले की रेसिपी जो बनाने में भी आसान है और आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं और पूरी गर्मियों में इसका एंजॉय कर सकते हैं। और ये इतना सिंपल रेसिपी है और झटपट इससे हम छाछ बना के तैयार भी कर सकते हैं, जो बहुत हेल्दी है गर्मियों में स्पेशली। तो देखिए कितनी बढ़िया दिख रही है। चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो इसको बनाने के लिए हमने एक फ्राई पैन ले लिया है। अब इसमें हम आधा बाउल में पुदीने के पत्ते हैं, मैंने उनको धो के पंखे के नीचे सुखा लिया था, और आधा बाउल ही मैंने धनिया लिया था, हरा धनिया, इसको भी मैंने पंखे के नीचे सुखा लिया था धो के, जिससे कि ऐसा पानी जो वाला रहता है वो सूख जाता है और जल्दी भुन जाते हैं, क्योंकि हमें इनका फाइन पाउडर बनाना है इसलिए। अब इसको हल्का सा रोस्ट कर लेंगे 2-3 मिनट, और लो फ्लेम पर ही रोस्ट करना है, हाई या मीडियम फ्लेम पर रोस्ट नहीं करना है। हल्का सा रोस्ट करना है, ज़्यादा रोस्ट नहीं करेंगे, मतलब जिससे इसका मॉइस्चर ख़त्म हो जाए, हमें इसका एक फाइन सा पाउडर बना के तैयार कर सकें। देखिए अब हल्का सा रोस्ट हो चुका है। अब बाकी का रोस्ट हम बाकी चीज़ें डाल के तब कर लेंगे। तो 3 बड़े चम्मच मैं धनिया ले रही हूँ, क्योंकि इसकी तासीर भी ठंडी रहती है, और 3 बड़े चम्मच जीरा, जो डाइजेशन सिस्टम को भी अच्छा करता है, और 3 बड़े चम्मच सौंफ, ये इसकी भी तासीर ठंडी रहती है, तो गर्मियों में ज़रूर खाना चाहिए। और आधा कटोरी करी लीव्स ले रही हूँ, ये भी हमारे डाइजेशन सिस्टम को बहुत अच्छा रखता है। और 20-25 काली मिर्च, क्योंकि काली मिर्च भी ठंडी रहती है, तो गर्मियों में हमें ज़रूर यूज़ करना चाहिए। और 1 बड़ी चम्मच अजवाइन, टीस्पून अजवाइन, और 2-3 दालचीनी के टुकड़े, और इन सबको भी हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। और लो फ्लेम पर ही सारी चीज़ों को आपको रोस्ट करना है। ये मसाला खाने में बहुत फ़ायदा करता है, क्योंकि इसमें सारी चीज़ें आपके पेट की सारी सब प्रॉब्लम्स को ख़त्म कर सकती हैं। जिनको एसिडिटी वगैरह होती है वो इस मसाले को यूज़ कर सकते हैं। और इसको हल्का सा भूनने देंगे जब तक सारी चीज़ें अच्छे से भुन नहीं जाती और हल्की हल्की खुशबू नहीं आने लगती सब चीज़ों में से, तब तक हमें इनको रोस्ट करना है। और लो फ्लेम पर ही सारी चीज़ों को रोस्ट करना है। ये 5-6 मिनट में अच्छे से रोस्ट हो जाता है। देखिए हम चेक कर लेते हैं, तो धनिया टूट रहा है अच्छे से, मतलब ये रोस्ट हो चुका है। बस इससे ज़्यादा रोस्ट नहीं करेंगे हम इसको। देखिए हमने गैस बंद कर दी है। अब इसको हम दूसरी प्लेट में ट्रांसफ़र कर देते हैं, क्योंकि फ्राई पैन गर्म रहता है तो मसाले हमारे और जल जाएंगे वरना। और दूसरी प्लेट में ट्रांसफ़र कर देते हैं, जिससे जल्दी ठंडा हो जाएगा मसाला, जिससे हम इसका एक फाइन सा पाउडर बना के तैयार कर सकें। देखिए हमने ठंडा करने रख दिया है और मैंने इसका पाउडर बना लिया है। इसका डालने वाला वीडियो मेरा स्किप हो गया था, इसलिए देखिए हमने एकदम फाइन पाउडर बना के तैयार कर लिया है। अब इसको हम छान लेते हैं। इसको छानना ज़रूरी है, क्योंकि दालचीनी वगैरह जो रहती है उसके टुकड़े कभी कभी रह जाते हैं, वो अच्छे से नहीं पिसते हैं मिक्सी में, इसलिए आप छान कर ही यूज़ करिएगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो इस पाउडर को आप गर्मियों में डेली खाने के बाद यूज़ करिए तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा इसके। और इसको अच्छे से छान लेना, जिससे इसमें जो भी टुकड़े वगैरह रह गए होंगे वो निकल जाएंगे, तो हमारा एकदम फाइन पाउडर मिल जाएगा हमको।
और ये पाउडर बना के आप स्टोर करके पूरी गर्मियों में रख सकते हैं, बना के एयरटाइट डिब्बे में भर के। ये ख़राब नहीं होगा बिल्कुल भी, क्योंकि हमने ऐसी इसमें कोई भी चीज़ यूज़ नहीं करी है जो ख़राब हो। देखिए कितने सारे टुकड़े निकले हैं, इसको साइड में रख देते हैं और हमारा पाउडर बन के हमें तैयार मिल गया है। देखिए एकदम फाइन पाउडर है। अब इसमें बाकी की चीज़ें ऐड कर देते हैं। तो मैं 1 चम्मच सफ़ेद नमक डाल रही हूँ। नमक की क्वांटिटी आप अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। और 2 चम्मच मैं काला नमक डाल रही हूँ, क्योंकि ये भी डाइजेशन के लिए अच्छा रहता है काला नमक भी। और 1 चम्मच chaat masala, जिससे हमारी छाछ का और स्वाद इन्हेंस होगा। और आधा चम्मच हींग, ये भी डाइजेशन के लिए अच्छी रहती है। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए हमारा chaas masala बन के तैयार हो गया है। इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। इसको बिल्कुल भी बनाने में टाइम नहीं लगता chaas masala को बनाने में, तो आप इसको आसानी से बना के तैयार कर सकते हैं और इस अच्छे से स्टोर करके रख सकते हैं। पूरी गर्मियों में इसका एंजॉय कर सकते हैं। देखिए हमारा मसाला बन के तैयार हो गया, एकदम फाइन पाउडर है। देखिए चलिए अब इससे हम छाछ भी बना लेते हैं। तो मैं एक उसी जार को ले रही हूँ और मैं इसमें 1 कप दही डाल रही हूँ। तो मैं फ्रेश दही का यूज़ कर रही हूँ। आप थोड़ा खट्टा दही भी यूज़ कर सकते हैं, कोई छाछ पतला रहता है तो उसमें पानी डाल सकते हैं। और 1 चम्मच chaas masala. छाछ मसाले की क्वांटिटी आप अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग। और आधा कप पानी डाल देंगे। ये ठंडा पानी है और ठंडा ही मेरा दही था, इसलिए मैंने इसमें आइस का यूज़ नहीं किया है। अब इन सारी चीज़ों को ब्लेंड कर लेंगे अच्छे से, जैसे सारी चीज़ें आपस में अच्छे से ब्लेंड हो जाएँ। अब मैं इसको छोटे से मटके में डाल दूँगी, कुल्हड़ में, उससे क्या इसका टेस्ट और भी अच्छा आता है। और इसके ऊपर थोड़ा सा chaas masala स्प्रिंकल कर देंगे, जिससे देखने में और भी अच्छा लगे। और मिंट लीव्स आप हरे धनिए से इसको डेकोरेट कर देंगे। chaas masala को आप खाने के बाद डेली इसको पीजिए गर्मियों में, क्योंकि इसकी तासीर ठंडी रहती है और ये हमारी डाइजेशन सिस्टम को भी अच्छा रखता है, क्योंकि खाना जल्दी पचाता है अगर हम छाछ का यूज़ रोज़ पीते हैं तो। देखिए हमारा छाछ भी बनके तैयार हो गई है, हमारा मसाला भी देखिए कितनी बढ़िया दिख रहे हैं। I hope आपको पसंद आई हो। Thank.